HELLO FRIENDS, good morning. तो एक बार मैं फिर से अपने ब्लॉग चैनल में आ गई हूँ जिसका नाम है Preeti Family Vlogs। तो यहाँ पर सुबह का टाइम है। सुबह थोड़ा सा आज ना लेट काम स्टार्ट हुआ था। और थोड़ा सा क्या है कि इनको सुबह सुबह जिस दिन इनको नहाना पड़ता है ना, थोड़ा सा भी अपने से नहीं हो पाता, थोड़ा सा हेल्प करनी पड़ती है। तो उस दिन नाश्ता पानी थोड़ा सा लेट ही हो जाता है क्योंकि इनका ब्रश व्रश पूरा इनको मतलब रेडी करना और फिर तो क्योंकि थोड़ा सा ना इसे, इसे चोट लग गई थी तो अपने से अभी उतना ज़्यादा बनता नहीं है हर काम, थोड़ा सा हेल्प करनी पड़ती है। इसके बाद मैंने सब्ज़ी रख दी है इंडक्शन में बनने के लिए। चाय साय कंप्लीट हो गई थी पहले ही, दो दूध मैंने पका दिया था क्योंकि दूध आजकल क्या हो जाता है ना, सब्ज़ी भाजी आ जाती है ज़्यादा तो फ्रिज में जगह ही नहीं रहती, दूध बाहर ही रह रखते हैं और फिर सबसे पहले दूध उठ के ना दूध ही पकाना पड़ता है। इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है कि मतलब सड़ी सी गर्मी इस टाइम है। तो चलिए यहाँ पर सब्ज़ी मैंने रख दिया है। सब्ज़ी है आलू की हो गई, से सेमी, बरबटी और साथ में गाजर मैंने थोड़ा मिक्स करके डाल दी हूँ। और इसके बाद ये दोपहर का टाइम है, फिर कोई ब्लॉग शूट ही नहीं किया, सीधे दोपहर का टाइम है। तो अब मैं रख रही हूँ चाय बनने के लिए। तो एक जेठानी जो हमारी रहती हैं सतना में, वो आई हुई है, तो उनको चाय देना है और फिर रखना है दाल बनने के लिए। साथ ही साथ दोनों काम चल रहा है। सुबह की सब्ज़ी भी बच गई तो अभी रखी रखी हुई है, जो दोपहर में काम सबको आ जाएगी। तो यहाँ पास मैंने रख दिया है पानी और चाय बनाएगा मयंक। वो बहुत देर से परेशान था कि मैं बनाऊँगा, तो मैं कहा चल तू ही चाय बना ले, तब तक मैं दाल चढ़ा देती हूँ। तो यहाँ पास मैंने दाल निकाल लिया है कुकर में और थोड़ी सी ये मतलब थोड़ी सी नहीं, सबके लिए दाल चढ़ाऊँगी और फटाफट से दाल चढ़ा देती हूँ, धीरे धीरे बनती रहेगी। अभी मतलब dinner के लिए बहुत टाइम है तो आपको से आप आराम से बन जाएगी। दाल रख दूँगी और फिर बाद में चावल वावल रखती रहूँगी। और यहाँ पर दीदी भी कुछ ना कुछ कर ही रही थी, बस वो अदरक मयंक ने जो भी थोड़ा सा मतलब चाय बनाई उसने अदरक अदरक सब कूट के मयंक ने ही डाला। उसको पता नहीं क्या है कि कहाँ से सूझा है ना कि मुझे चाय बनानी है, बस उसको गैस जला दो, पानी रख दो ना, और फिर वो चाय बना बना लेता है। छानती ऑफकोर्स नहीं बनता। तो यहाँ पास मैंने चाय छान ली है, थोड़ी थोड़ी सब लोगों ने पी भी, बच्चे भी बैठे हुए हैं सारे यहीं पास बिस्तर में, और हम तीनों लोग भी यहीं पास बैठे हैं। बस बातें भी चल रही थी ऐसे कुछ ना कुछ, और थोड़ा सा कैप्चर करती हूँ क्योंकि मोस्टली नहीं हो पाता इकट्ठा बैठना सभी सभी का। तो अब जब यहाँ पास बैठे हैं ना तो थोड़ा सा ना कैप्चर कर लेती हूँ मैं। तो बस वही, इसके बाद ही शाम का टाइम है। तो यहाँ पास मैंने रख दिया चाय बनने के लिए और साथ में दूध आ गया था ना तो उसको भी मैंने रख दिया है गैस स्लो करके पकने के लिए काफ़ी टाइम। वैसे मैं दूध रखती इंडक्शन में जब क्या है कि अब एसी चलता है ना तो इंडक्शन फिर नहीं चलता। और तो चलिए और चावल अभी जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कुकर रखा हुआ है, चावल ख़त्म हो गया था। थोड़ा सा मैंने बाद में बनाया था ना, चावल फिर बच गया तो इसे मैंने रहने दिया कि शाम को ना कम से कम गर्म रहा रहेगा खाने के लिए। इसके बाद चाय बन चुकी है, चाय के साथ थोड़ी मोड़ी कुछ स्नैक्स चाहिए तो मैंने यहाँ पास रख लिया है बिस्किट सबके लिए एक एक दो। और चाय वाय पीने के बाद अब मैं आ गई हूँ कपड़ा फोल्ड करने के लिए। तो कपड़े मैं पहले ही निकाल लाई थी क्योंकि आजकल बहुत जल्दी ही सूख जाते हैं। तो जिससे दस बजे, ग्यारह बजे कपड़े फैलाते हैं तो एक घंटा मोस्टली अगर हम बिना मशीन में डायर कर डालते हैं, अगर मशीन में डायर करके डालते हैं तो मोस्टली दस मिनट, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो फटाफट से ना मैं कपड़े इस, इसी में निकाल के लेके आई हूँ क्योंकि कपड़े ना फैले नहीं रहते हैं, एक टोकरी में रख देती हूँ। इसके बाद ही करीब साढ़े छः बजे के आसपास का टाइम होगा तो यहाँ पास में मुझे बनाना है पालक पनीर। तो कुछ तैयारी करके पहले सब्ज़ी की अभी रख देती है, अभी बनाना नहीं शुरू करना है, पर फ़िलहाल थोड़ा बहुत तैयारी कर देंगे ना, जब बनाऊँगी तो ना फिर इकट्ठा भागा भाग नहीं रहेगा। इसके बाद साढ़े सात बजे के आसपास का टाइम है तो पालक अच्छी सब ठंडी उंडी ठंडी हो गई है। बच्चों ने एक बार चाय भी पिला दिया बना के, हम तीनों बाहर बैठे हुए थे सभी लोग ना, तो बच्चों को बोल दिया चाय बना दो, तो बच्चों ने चाय भी बनाई। इसके बाद अब आ गए खाने की तैयारी करने के लिए। तो अदरक लहसुन और टमाटर प्याज जो है सबका ना पेस्ट पहले रेडी कर लेते हैं सबसे पहले, और दाल भी फ्राई करना, दाल दोपहर की ही रखी हुई है ऑलरेडी, तो बनाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा सब्जी बच गई है सुबह की, उसको भी मैं गर्म कर दूँगी। और तो बस मुझे रात में पालक पनीर ही बनानी थी। पालक पनीर को दो प्रकार से बनाना है, पहले मयंक के लिए चाहिए, उसको ना पालक ज़्यादा पसंद नहीं आता, उसको मैं मतलब अलग से बना के दे दो ग्रेवी के साथ ना पनीर तो बहुत ज़्यादा पसंद करता है। तो मुझे यहाँ पास वो यही करना है। तो पहले सब पहले फ़िलहाल पीस लेती हैं प्याज, प्याज मैंने एक्स्ट्रा पीस ली थी प्याज, जैसे कि पालक पनीर बनाना उससे ज़्यादा। तो यहाँ पास मैंने तड़का लगा दी हूँ पालक पनीर में, दाल भी फ्राई कर रही हूँ, साथ में जो चाय साय के बर्तन पड़े हुए थे तो जी वो धो रही हैं। और क्योंकि बहुत सारे बर्तन धीरे धीरे करके पालक वालक मैंने पीसा, चाय बनी और बच्चे भी कुछ ना कुछ खाए हैं, तो बहुत ही बर्तन हो गए थे। और फिर अभी अब dinner करने के बाद बर्तन धोते ना तो फिर बहुत ही हो जाते हैं, इसलिए अभी थोड़ा सा ना साफ़ हो गया तो एक एक बार के लिए मोस्टली कम हो गए हैं। और यहाँ पास आप देख सकते हैं एक साइड मैंने पालक पनीर कर दी है, दूसरे साइड सिंपल ग्रेवी बना दी है।
तो मयंक के लिए उसमें थोड़ा सा बटर मैंने यूज़ किया लास्ट में, क्योंकि बटर था नहीं, उसने बोलता बटर पनीर बनाना। पर था ही नहीं तो मैंने लास्ट में थोड़ा सा उसको दिखाने के लिए डाल दिया है कि हाँ ये बटर पनीर बन गया है, कि उसको पालक ज़्यादा पसंद नहीं है। चलिए दोनों पनीरें बन के रेडी हो गई हैं, बस थोड़ी मोस्टली अब पाँच पाँच मिनट का, पाँच मिनट के पालक के लिए, दो मिनट के लिए जो सिंपल ग्रेवी है उसके लिए चाहिए। और बस थोड़ा सा मैंने पनीर रख लिया था तो कद्दूकस कर देती हूँ, अच्छा लगता है देखने में भी अच्छा लगता है। और बस एक उठा के दो ना बच्चों की प्लेट्स में ना, तो वो भी बच्चे भी पसंद करते हैं। आ, देखने में अच्छा ही लगता है और थोड़ा सा ना ग्रेवी भी जो है गाढ़ी हो जाती है ऐसे करने से। कभी कभी होता है ना कि जल्दी जल्दी में हम बनाते हैं और थोड़ा सा ग्रेवी थिक नहीं रहती तो ऐसे में अच्छी हो जाती है। तो चलिए पालक पनीर और सभी फ़िलहाल पूरा ही खाना बन चुका है, बस रह गई हैं रोटियाँ। तो अभी आठ बज के पंद्रह मिनट के आसपास का टाइम था, तो अभी टाइम है बनाने में, क्योंकि नौ बजे के आसपास, नौ बजे के बाद ही सब लोग मोस्टली खाना खाएँगे। तो सबसे पहले मैं बच्चों को खाना बना कर दे दे दी हूँ, बच्चे तीनों खा चुके हैं और अब बना रही हूँ, मतलब अब लगा रही हूँ खाना बड़ों के लिए, तो इनके लिए बना लेती हूँ, मतलब आमलेट और इन सभी के लिए जो जो खाना पसंद करेगा और थाली लगा देती हूँ। यहाँ पर जीजी बना रही हैं रोटियाँ। तो मोस्टली आज मेरा ना थोड़ा सा ना काम का जो है ना कम हो गया। वैसे दीदी रोटियाँ थी तो दीदी भी बना लेती थी, हैं अभी, उनकी तबीयत फ़िलहाल ठीक नहीं है, तो आज जीजी आ गई हैं तो ये बना लेंगी रोटियाँ और मैं जल्दी जल्दी ना खाना सर्व कर दूँगी। तो ये टाइम पौने नौ, सॉरी ये साढ़े नौ बजे के आसपास का टाइम था, क्योंकि गर्मियों में ना टाइम बहुत जल्दी हो जाता है और दस बजे तक तो मोस्टली टाइम होता है dinner करने का। तो चलिए मैं लगा देती हूँ खाना, बाकी ये ग्लास पानी सलाद ये जो भी है मैंने सब कट कर लिया, रख लिया है और बस रोटियाँ भी बन चुकी हैं, थोड़ी सी और रह गई हैं। तो चलिए ना, खाना पीना हम सबका हो चुका है। फटाफट से बर्तन, तो बर्तन जैसे देख सकते हैं कि साफ़ कर रही हैं और मैं kitchen साफ़ कर रही हूँ ना, तो दोनों एक एक काम पकड़ लिए हैं तो जल्दी निपट जाएगा। एक एक लोग करेंगे ना तो डबल टाइम लगेगा। तो बस मैंने गैस साफ़ किया, प्लेटफार्म थोड़ा सा टाइल्स वाइल्स सब सब साफ़ किया, सब्जी वाजी बाहर रखी थी सब अंदर रख दिया। फ़िलहाल अभी फ्रिज में नहीं रखी हूँ, सब ला के प्लेटफार्म में ही रख दिया है। कुछ रख दिए हैं जैसे आम वाम है तो फिर ये मैंने फ्रिज में डाल दिए हैं। बाकी का जो है बस इस ब्लॉग को यहीं पास ख़त्म भी करूँगी। तो कैसी लगी आप लोगों को मेरी आज की छोटी सी वीडियो? अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में।